ओके जी आपकी सेकंड वो Rhyme का सेकंड चैप्टर है boogie woogie ठीक है? Put your right hand in put your right hand out यानी कि अपना राइट हैंड अंदर की तरफ़ लो, फिर अपना राइट हैंड बाहर की तरफ़ लो। Put your right hand in put your right hand out यानी कि फिर से यही करो, एक बार राइट हैंड अंदर की तरफ़ ले जाओ then एक तरफ़ बाहर की तरफ़ को ले जाओ। And shake it all about यानी कि ऐसे इसको हिलाना है, एक बार आगे, एक बार पीछे with the boogie woogie you यानी कि boogie woogie you क्या चल रहा है? सॉन्ग चल रहा है। Then हमने अगेन क्या करना है? अब जैसे राइट हैंड ले गए एक बार, अब हमें क्या करना है? एक बार put your left hand in अब हमें एक बार जब हम पहले राइट हैंड ले गए राइट हैंड ले गए, अब हमें कौन सा लेफ़्ट हैंड ले जाना है, ठीक है? लेफ़्ट हैंड एक बार अंदर ले जाना है then एक बार बाहर ले जाना है और इसी को हमने शेक करना है। तो हम किसके साथ? Boogie woogie वो boogie woogie यो क्या है? सॉन्ग है, ठीक है? तो यहाँ पे को हम एक बार पढ़ेंगे boogie woogie. Put your right hand in, put your right hand out, put your right hand in and shake it all about with the boogie woogie yo. Put your left hand in, put your left hand out, put your left hand in and shake it all about with boogie woogie yo. ठीक है? तो इसमें क्या क्या राइम्स हैं? पहले तो देखो boogie woogie एक राइम्स है boogie woogie then second rhyme क्या है? आउट अबाउट ठीक है? तो इसमें दो टाइप के हैं कि boogie woogie out about ठीक है? Uh, पहले तो आपने ये पोएम याद करनी है then second twist your tongue में ट्विस्ट your pencil में है बी बनाना है, ठीक है? तो हमको इसमें बी बनाने के लिए क्या दे रखे हैं? स्टेप्स दिए हुए। देखिए, पहले इधर को घुमाना है then यहाँ से ऐसे कर्व ऊपर की तरफ़ को ले जाना है then यहाँ से अंदर की तरफ़ ले जाना है then ये कर्व ऐसे ले जाना है, ठीक है? तो हम इसके हिसाब से जब बी बनाएँगे तो it will be like this then this then this तो ये हमारा कर्सिव बी हो गया, ठीक है? अब आपने जब ये बी बनाओगे, जितने बुक पे नहीं किया है वो बुक पे करेंगे और जितने बुक पे कर लिया है वो क्या करेंगे, अपनी फेयर कॉपी में लिखेंगे, ठीक है? Thank you.